एक मितर ने प्रस्न पूछा है कि मैं एक लड़की से प्रेम करता था और बाद में मेरा उससे सम्मंथ चूड़ गया वो अभी भी उसी कॉलेज में है मैं भी उसी कॉलेज में हूँ लेकिन जब वो मेरे और किसी सांथियों से बात करती है तो अब मुझे इर्शा होती है और पहले तो यह सम्मंद तूटने पर मेरे को बहुत ज़्यादा दुख हुआ लेकिन धीरे धीरे मेरा दुख तो कम हुआ है लेकिन अभी भी मेरे अंदर इर्शा कम नहीं होती जब भी वो किसी और से बात करती है तो मेरे अंदर इर्शा कम भाव वैदा हो जाता है मैं क्या करूँ इर्शिया या किसी सम्मंद के बिछुड़ जाने है पर जो दुख होता है उसके पीछे तो राग है राग से आसकती पैदा होती है और कामना जब पूरी नहीं होती तो ग्रोध पैदा होता है एक बार की बात है मैं कसी कॉलेज में बहुत तिनों तक रहा वहाँ मेरी मुलाकादे लड़के से हुई यूहीं अचानक वो कभी मुझे मेरी कभी दाओं को पढ़ते हुए मैंने देखा तो मैंने उससे पूछा कि तुम कभी दाओं में इंटरस्ट रखते हो उसने का हाँ और मैं आपको भी जानता हूँ क्योंकि मैंने आपको बहुत जगत देखा है कभी दाओं को पढ़ते हुए दीरे दीरे उससे मेरा मेल जोल बढ़ने लगा वो मुझे अक्सर ही मिल जाता कॉलिज की कैंटिन में मिल जाता कभी कहीं किसी और फंक्सन में मिल जाता एक दिन वो मेरे पास आया और उसने मेरे से कहा कि मैं एक लड़की से प्यार करने लगा हूँ लेकिन मैं उससे कह नहीं पा रहा हूँ मैंने का कैसे हुआ या तो उसने कहा कि मैं एक दिन उसके गलास वो मेरे क्लास में ही थी हमने क्लास अचेंड करी और उसके बाद थोड़ी देर का जो हमें क्लास में ब्रेक मिला उसमें मैं कैंटिन में जाके कॉफी पीने लगा वो भी मेरे पीछे पीछे आ गई वो अगेली थी तो मैंने उसको कॉफी ओफर कर दी और हम दोनों ने कौफी भी और वो अफगानिस्तान से आई हुई थी मेरी बाची थोड़ी सी उससे हुई और उसके बाद से कुछ इत्फ़ाक ऐसा हुआ कि वो क्लास में नहीं आई मैं यह सोचता रहा बहुत दिन तक कि वो क्लास में क्यों नहीं आ रही है उसके पिता किसी फोरें इंसिटूट में थे और वो उनका टांस्फर हो गया अब वो वापस पर अफगानिस्तान चले गए तो उसे भी अफगानिस्तान जाना पड़ रहा है वो अफगानिस्तान चली गई और मैं यहां बेचैन हो रहा हूँ अब मेरी आप कुछ मदद करें मैंने का मैं क्या मदद करूँ मैं जानता नहीं मैं उसको नहीं जानता मैं तुमको कुछ दिनों से जानता हूँ तुमारी उससे क्या बात हुई यह भी मुझे कुछ पता नहीं तब उसने कहा कि उससे कोई ऐसी बात तो नहीं वी लेकिन मेरे को अब सपने आने लगे हैं सपनों में बुज़े वही दिखाई देती है और अब मेरे को रात में नीद नहीं आती मेरे को घर में भी लोग मेरे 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 से बहुत परिसान होने लगी है मैंने अपनी माँ को सब कुछ बता दिया है और माँ कहती है कि कोई बात नहीं हम तुम्हारी साथी कर देंगे कहीं और कर देंगे लेकिन मुझे तो उसी से साथी कर देंगे उसके बाद वो मुझे कभी नहीं दिखाई दिया और कई सालों के बाद फिर मेरी उससे मुलाकात हुई एक गार्डन में मैं उस गार्डन में वॉक के ले गया हुआ था अचानक मैंने देख़ए कि वो दोड रहा है वो खुदी रुग गया उसने मुझे पहचान लिया उसके बाल सारे किरे हुए है और बदन पुरा भर गया है काफी मूटा हो गया हाथ में कोल ड्रिंक की बोतल है और दोल लगा रहा है मैंने का तुम कैसे हो यह आलत कैसे हो गई तो उसने पुरी कहानी बताए कि मैंने उसको जाने कहां कहां नहीं खुजा मुझे अब पता चला है कि उसके फादर अमेरिका में है और वो अमेरिका में रहती है मैंने का तुम्हें कहां से पता चल गया उसने का मैंने इंटरनेट में खुजा है अब यह बच्चा एक इंसिडेंट जो कि सिर्फ कौफी इसके साथ पी गई और सिर्फ इतनी सी बात कि यह उसकी क्लास में क्लासमेट है कोई ऐसा भाव उसकी दरब से नहीं होगा लेकिन इसने अंदरी अंदर सपने से जोली है यह अंदरी अंदर राक पैदा हो गया और इस राक का इसको पता नहीं क्योंकि इसको राक के बारे में तो कोई जानकारी ही रही है इसने खुदी मनसूबे है खुदी इसने सपने बुने हैं खुदी इसने अपनी तरफ से एक फिक्षन बनाया है एक फिक स्टोरी बनाई हुई है एक तरफ आप यार और अब इसकी ये इस्तिती हो गई है कि इसको नहीं आती ये गोली खाकर सोता है घर मैं मा है परिसान है बाप में परिसान है बाप कर दूबई में रहता है करता है तुम दूबई आ जाओ ये दुबई जानी को तयार नहीं माँ को इसने परिसान कर लगा है खुद ही अब परिसान है कहता है मैं सुबस से लेकर साम तक मैंने एक साइकल खरीदी वे उस साइकली मैं साइकलिंग करते रहता हूँ दिन में दोपहर की करिमी में 45-50 टेमपरिचर में ये दिल्ली में साइकलिंग कर रहा है कोल्डरिंग पी रहा है सिगरेट पी रहा है पहले सिगरेट नहीं पीता था अब सिगरेट पीनी सुरू कर दे बाल पूरे गिर गए है कारण क्या है कारण है कि आदमी बाहर की तरफ देख रहा है उसे अपनी तरफ कुछ दिखाई नहीं दे रहा है वो अपने मन को नहीं देख रहा है वो अपने अंदर जो भाव और विचार उठे हैं जो फेक स्टोरी वनी है जो फिक्सन हुआ है उसको नहीं देख रहा है वो इतनी बुरी तरह से परभावित हो चुका है एक इंसिडेंट से जो कि एक इत्वाक था, पहला इत्वाक कि वो गैंटीन में काफी पी रहा था और वो आ गई, उस अकेले थी, इसके साथ बैट गई, इसने आफर किया काफी पी ले मनाने कर पाई होई, इस वज़े से पी ली, या उसके वहाँ इस तरह का कल्चर होगा कि कोई ओफर करे तो मनाने कर सकते डाइरेक्ट, हमारे मादो थोड़ा सजी जग होती भी है या उसने बहुत ही लाइट ले लिया होगा, कोई इतना सीरिस बात नहीं थी, ठीक है, क्लास का ही स्टूरेंट है लेकिन इसके अंदर राख पैदा हो गया यह अब उस राख को नहीं देख पा रहा है, और इस राख की वजह से कितना दुख हिसने पैदा कर दिया है अपने जिन्दिगी में सरीर बुरी तरह से खराब हो चुका है मान सीखिस्ती दिया हो चुकी है कि मन इतना भी चेन है कि रात में नीद तक नहीं आती, अब आप अंताजा लगा सकते हैं कहता है कि मैंने साइकेटिस्ट को दिखा दिया, कहता है कि मैंने काउंसलिंग करा ली, कहता है कि मैंने NLP प्रोग्राम जॉइन किया नियूरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग एनलपी की क्लासिज ली उसमें कई हजार रुपे खर्चिके है लेकिन उसके बावजूद भी सबकुछ खरने के बावजूद भी वह घटना को भूल नहीं पाता और अपने अंदर जो उसने एक सपना बुना था उस सपने को वह अब तोड़ने ही पाता अब वो इंटरनेट पर खोचता है कि वो अमेरिका में कहां होगी कहां कहां से वो जानकारी इखटी कर रहा है और क्यों कर रहा है उस जानकारी को इखटी करके अब होगा क्या इस तरह से मन प्रभावित हो जाता है कारण कि राग से यह सब होता है राग से ही क्रोथ पैदा होता है राग से ही लोफ पैदा होता है राग से ही मुव पैदा होता है यह सब राग है अगर राग से बस तू पाली गई तो लोफ और तो मुव पैदा होगा अगर राग से बस तू नहीं पाई गई तो क्रोथ पैदा होग अगर कामना पूरी हो जाती है तो बार बार पाने की इच्छा उसे लोब जगता है और अगर पूरी नहीं हुई तो क्रोध पैदा होता है इस प्रकार और जब पूरी हो गई तो उसके बिछूड़ने की प्रवर्ति से मुह पैदा होता है राग या आसकती एक बहुत ही बुरी चीज है वनुश्री के लिए जिससे उसका पूरा जीवन पूरा जीवन नर्ग बन जाता है लेकिन या राग या आसकती ऐसा नहीं है कि किसी को जगती है और किसी को नहीं जगती सब को जगती है क्योंकि इंद्रिया और इंद्रियों के द्वारा मन बाहर चाता है इंद्रिया चक्ष्य विज्ञान बुद्ध कहते थे कि चक्ष्य विज्ञान से जब मानस पटल पर मानस पटल पर प्रतिविम्ब बनता है तो उस पर तिविम्ब से बेदना उठती है और उस बेदना को अगर उसका पीछा किया गया अगर उस बेदना को नहीं देखा गया अगर उस बेदना का पीछा किया गया और उस बेदना के साथ साथ चले गए तो फिर बहुत ही ज्यादा गहराई में मनुश्य से घुश जाता है और उस बेदना के साथ साथ वो एक ऐसे भावचक्र में फंस जाता है जैसे यह कहानी अभी पताई गई देखा ही नहीं गया, बेदना तो उठी थी, राग उठा तक आ सकती हुगी थी जक्सिय विज्यान ने कुछ आख देखी होंगी, नाख नक्स देखी होंगी बोलने का तरीखा देखा होगा, कुछ और भाव नहीं देखी होंगी वो सब अंदर पडल पर प्रतविम दिथ हो गया, प्रतविम बन गया और उस प्रतविम कोफिर, बाव बार उसका अउलोकन करना, बार बार उस प्रतविम के साथ जीना बार बार उस चाया के साथ जीना उस चाया के साथ रहना और उस चाया के साथ जीते जीते एक कहानी बना देना यही तो करता है इंसान और इसके दूस पर इनाम क्या होते हैं उसे पता ही नहीं चलता कि वो कब कितने बुरी तरह से भोचकर मफस गया कितने बुरी तरह से एक भवर नफस चुका है अब उस भवर से अगर कोई हाथ न दे कोई सहारा न दे कोई हाथ ही पकड़ कर उपर ने खीच ले तब तक निकला नहीं जा सकता इसलिए तो गुरू की जरूरत है इसलिए तो बुद्ध की जरूरत है इसलिए तो सत्पुरुष चाहिए इसलिए तो सत्पुरुष चाहिए और मनुस्ति के लिए यह बहुत आसान है कि वो इस तरह के राग काम करोध मुह लोव इर्शया द्वैस मफज्ज आए बहुत आसान है क्योंकि हर एक दूसरे के साथ चुटी हुई है हर एक से दूसरा पैदा होता है जब अपने अहम पर चोट लगती है तो सत्पुरुष पैदा होती है द्वैस पैदा होता है कॉम्पुटिवनेस पैदा होती है अगर दूसरे नेपालिया तो इर्शया पैदा होती है अब जैसे इन वित्र निप्रस ने पूछा है इनके साथ उसकी दोस्ती है अब दोस्ती नहीं रही दोस्ती नहीं रही तो यह भी तो सूचना चाहिए कि दोस्ती क्यों नहीं रही कहीं न कहीं हमारे एहंकार को चोट लगी होगी कुछ ऐसा हुआ होगा जो हम परदास्त नहीं कहीं कुछ ऐसा हुआ होगा कि मैं इतना आसकत हो गया कि अब मैं उस आसकती कि वजह से उसको चार दिवारी में कैद करना चाहता हूँ उसको बंद करना चाहता हूँ पिंजडे में उसको कैद करना चाहता हूँ क्या कभी किसी प्रेम को पियार को पिंजडे में कैद किया जा सकता है लेकिन मैं पियार तो करता हूँ लेकिन पिंजडे में कैद करना चाहता हूँ और पियार तो मुक्त आकास में उड़ने जैसा है प्यार को कहीं कैद नहीं किया जा सकता और मनुश्थी की आसकती और राग का परिणाम यह होता है कि वो इतना मुह में करसित हो जाता है इतना आसक तो हो जाता है कि वो फिर सूचता है कि यह सांस भी ले तुम मेरे से पूछ कर ले और यह हो नहीं सकता ऐसा नहीं है कि अगर हमने किसी से प्यार किया है अभी हम किसी बंधन में नहीं है तो वह अपनी जिन्दी की जीए और हम अपनी जिन्दे की हम मिलें जरूर लेकिन फिर भी दूर दूर रहें ऐसा नहीं है अगर हम एक भी हो जाएं मालिया जाए हमने साथी भी कर ले हम एक साथ भी रहने लगें फिर भी आ सकती इतनी बुरी तरह से घेर लेती है अब वो उस पर नजर रखता है कि वो कहा जा रही है किस से बात कर रही है क्या अच्छा कर रही है क्या बुरा कर रही है क मेरे हिसाब से चलना चाहिए उसको मेरे हिसाब से यह आदित छोड़ देनी चाहिए, मेरे हिसाब से यह आदित अपना लेनी चाहिए और वो कोई बुद्ध पुरुस नहीं कि वो सर्वगुन संपन न हो उसकी सब आदते वैसी हैं लेकिन वो चाहता है कि मैं जिसको चाहता हूँ उसकी सब आदते ऐसी हो जाएं जैसे मैं चाहता हूँ वो ऐसी हो जाएं वो ऐसा हो जाएं जैसे मैं चाहता हूँ और यह होता नहीं, न तो आदमी ऐसा कर पाता है, न और ओरत ऐसा कर पाती, और फिर घर में ही एक होने के बाप चूच छगड़ा हो जाता है, और फिर या तो जिन्दी की वैसी ही घसिट घसिट कर जीता है आदमी, और या फिर ब्रेक अप हो जाता है, तलाग हो जाता है, कु चाया तक नहीं देखना चाहते और यह एक दूसरे से प्यार करते थे प्यार करते थे और एक दूसरे की चाया भी नहीं देखना चाहते यह कौन सा प्यार था जरा सोचो और बुद्ध तो प्यार की परिभासा कोछ और ही रहते प्रेम प्रेम तो मुक्त आकास में उड़ती सुगंध है उसको किसी पीड़े में कैद नहीं किया जा सकता और हम यही कोसिस करते हैं अगर हमारा बच्चा है तो जैसे हम चाहें वैसे चले वो जैसे हम पढ़ाना चाहें वैसे पढ़े जैसे हम खिलाना चाहें वैसा खेले जैसे हम उसको रखना चाहें वैसा रहे जो हम आ है उसके अंदर भी प्राण है उसके अंदर भी मन है और उसका मन उसके ही हिसाब से चलेगा और इसी वजह से जीवन में इतना दुख फैदा हो जाता है और इस दुख से कभी भी खत्म नहीं होने वाला ये दुख नरक कारण बन जाता है और मनुस्य की बुद्धी इतनी बुरी तरह ग्रसित हो जाती है कि उसकी सोचने समझने की श्यमता ही बरबाद हो जाती है वो सोच समझी नहीं पाता वो बुरी तरह से आहद हो जाता है उसको अब कुछ भी सूचता नहीं वो कुछ भी बिचार नहीं कर पाता उसकी बिचार की श्यमता ही खत्म हो जाती है उसका विवेक पूरी तरह से बंद हो जाता है उसकी प्रग्या पूरी तरह से बंद हो जाती है उसकी बुद्धी पूरी तरह से बंध हो जाती है उसको कुछ भी सूचता नहीं उसके दिल और दिमाग में इतना कसाव हो जाता है उसका मन उसका सर इतना भारी हो जाता है कि उसके बाद उसके अंदर कुछ सूचता ही नहीं उसकी तर्क की शम्ताई खत्म हो जाती है और ऐसा व्यक्ति फिर अपने जीवन में अगर प्रियत ने भी करे तो कहीं ने कहीं यह जो ग्रूप्स लगे हैं यह जो घाव लगे हैं यह उसका पीछा करते हैं इसलिए तो जो परवरी से बच्चों की इसलिए तो मनुष्य जब जवान होता है तो उसको बहुत ही फूप फूप कर अपना कदम रखना चाहिए कहीं भी अगर कोई इस तरह की खरोच लग गई इस तरह का कोई निसान लग गया इस तरह की कोई बेदनाय सेहन करनी पड़ गई तो फिर इसके परिणाम बहुत ज़्यादा मन पर पड़ते है ऐसा नहीं है वक्त आते आते सब भर जाता है अब जैसे इन मित्री ने प्रस्नी किया है कि वक्त के साथ साथ अब उस दुख से मैं बाहर तो आ गया हूँ लेकिन अभी भी इरश्या पैदा होती है जब वो किसी और से बात करती है क्यों इरश्या पैदा होती है इससे यह पता चलता है कि अभी भी राग बचा हुआ है राग से ही इरश्या पैदा होती है क्योंकि अगर राग है आ सकती है और अगर वो पूरी नहो और किसी और की पूरी हो जाए तो इर्शया पैदा होती है और अगर राग आ सकती पूरी न हो तो क्रोध पैदा होता है क्रोध इर्शया में बदल जाता है किसी और के साथ देखने से इर्शया और अगर अपने साथ न हो अगर अपने मन जैसा न हो कुछ तो फिर क्रोध और ऐसी इस्तिती पैदा हो जाती है कि मनुष्य एक ऐसी डिवैलिटी में आ जाता है कि इस डिवैलिटी से बाहर निकलेगा कैसे इसकी डिवैलिटी से बाहर निकलने का समाधान बुद्ध देते हैं बुद्ध कहते हैं कि इन सब को अपने जीवन में देखो अपने राग को पहचानो अपने अंदर मन में लगा हुआ राग अपने अंदर मन में लगी हुई आ सकती अपने अंदर मन में उठ रही तरशनाओं को देखो यह तरशना क्यों है? अगर मुझे ऐसा है कि मैं किसी के साथ फ्रेंट्सिप करना चाहता हूँ मेरे अंदर यहां आ सकती अगर है तो मेरे अंदर फिर निभाने की शम्ता भी होनी चाहिए फिर मुझे यह भी सुविकार करना होगा कि यहां आ सकती मेरे अंदर है तो इस आ सकती को मैं निभा भी पाऊं उसको सुविकार करने की शम्ता भी होनी चाहिए उसको जैसा वो है उसको वैसे ही सुईकार कर लो वो हम करने ही पाते हैं हम अपने टम्स और कंडिसन पर सुईकार करेंगे और अपने टम्स और कंडिसन पर हम अपने को नहीं चला पाते हैं तिरह सोचो कितनी बार हम कोसिस करते हैं वो उटने कि हम उटने ही पाते, कितनी बार हम कोसिस करते हैं कि हम एक्जाम में अच्छी परफॉर्म करेंगे, हम करने ही पाते, और कितनी बार हम कोसिस करते हैं कि हम अपने प्यावार अच्छा रखेंगे, लोगों के बीच में, लेकिन हम रखने ही पाते, कितनी बार हम कोसि प्रण करते हैं फिर भी हम निभा नहीं पाते क्यों इसलिए क्योंकि हम खुद ही नाकाम्याब हो जाते हैं हमारे अंदर वह ड्रड़संकल्प नहीं है क्योंकि प्रग्या का एक भाग है ड्रड़संकल्प ड्रड़संकल्प ऐसा नहीं ड्रड़संकल्प का अर्थ ही यही है क कहीं न कहीं प्रग्या जग गई है और अगर द्रड़ संकल्प नहीं है हम बार बार अपनी ही गलती अपने ही कहे हुए पर नहीं चल पाते और हम दूसरे को अपनी तरह से चलाना चाहते है यह कितना बड़ा बिरोदा भास है हमारी जिंदिकी में कि हम अपने को तो अपनी तरह से नहीं चलाना चला पाते लेकिन हम दूसरे को अपनी तरह से चलाना चाहते है तो इस से अगर हमारे जीवन में दुख पैदा नहीं होगा तो सोचो किसकी जीवन में दुख पैदा होगा हम अपने ही जीवन में दुख पैदा नहीं करते हम उसके जीवन में भी दुख पैदा कर देते हैं जो हम से जुड़ जाता है हमें सोचना होगा ठीक है कोई भी यहां पूरा नहीं हम भी पूरे नहीं दूसरा भी पूरा नहीं लेकिन हम जैसे हैं हमें उसको भी स्विकार करन चाहिए और जो जैसा दूसरा है उसको वैसे ही स्विकार करना चाहिए तब कहीं हम निभा पाएंगे अब हम आध्य अधूरे हैं और हम चाहते हैं कि दूसरा व्यक्ति पूरा हो और हम आध्य अधूरे हो हम आध्य अधूरे में भी उसके पूरे पन को स्विकार कर लेंगे नहीं कर पाएंगे अगर वो पूरा है और हम आध्य है तब भी हम उसकी तरह नहीं हो पाएंगे बुद्ध पूर्ण पुरुस थे और बुद्ध जब हमारे बीच में होते हैं तो हम सुविकार नहीं कर पाते हैं क्योंकि बुद्ध के जीवन जीने का तरीका बिल्कुल लगए वो हमें बरदास्त नहीं होता बुद्ध महल में भी वैसी रहते हैं और बुद्ध जंगल में भी वैसी रहते हैं क्योंकि वो पूर्ण पुरुस हैं हम महल में भी दुखी हैं हम जंगल में भी दुखी हैं हम में कोई फरक नहीं बुद्ध महल में भी सुखी हैं और बुद्ध जंगल में भी सुखी हैं कोई फरक नहीं लेकिन हमारी इस्तिती बिल्कुल उल्टी है, हम महल में भी दुखी है, हम जंगल में भी दुखी है तो हमें सोचना होगा कि हम गलत हैं हमें सोचना होगा कि अगर अभी भी हमारे अंदर इर्शया पैदा हो रही है उस ब्यक्ति को दूसरे के साथ देखकर दूसरे के साथ बात करते हुए देखकर दूसरे के साथ खाते पीते हुए देखकर या उसके पहनने को देखकर या उसके चलने को देखकर या उसकी और activities को देखकर तो हमें यह सोचना होगा कि यह इरश्या का कारण है कि अभी हमारा जो राग था वो पूरा नहीं हो पाया अभी हम उस राग से आहत तो हुए हैं, लेकिन अभी भी हमने कुछ सीखा नहीं, हम सीखेंगे तभी जब हम अपने राग को समझेंगे, ऐसा नहीं है कि तरशना पैदा नहीं होगी, हम मुर्दे नहीं हैं, तरशना तो मनुष्ची में पैदा होती ही है, उसको भरी आँख देख लेने से, उस राग को पहचान लेने से, उस द्वैश को देख लेने से, वह राग वह द्वैश कम हो जाता है, सामने दिखाई दिया अगर तो उसकी इंटेंसिटी कम हो जाती है, उसकी डेंसिटी कम हो जाती है, और एक दिन ऐसा भी आएगा, जब धी दीरे दीरे वो बिल्कुल ही हमारे सामने हमें नजराएगा और हम उससे उस पर काबू पालेंगे लेकिन यह होगा तेभी जब हम बिपश्यना को कहरे में करेंगे अभी हम जो बिपश्यना करते हैं आना पान समर्थी करते हैं उसमें भी हमारा मन सधा नहीं हमारी इस्तिरता बहुत कम है अगर हमारी इस्तिरता होती तो फिर जरूर हम देख तो पाए कि हम आहत हुए हैं हम देख तो पाए कि हमारा ब्रेक अप हुआ हम देख तो पाए लेकिन उस ब्रेक अप में हमें खुशे होनी चाहिए थी कि मैं उसको नहीं समझा पाया या वो मेरे मन को समझ नही समझ भाई, मेरा ब्यक्तितो और उसके ब्यक्तितो बहुत अंतर है, तो कोई बात नहीं, हम अलग हो गए, लेकिन हमें अलग होने से, इर्शिया नहीं हो, अगर हमें ब्रेक अप ही हो गया, ब्रेक अगर हमने ही उसमें पहल की है, तो फिर इर्शिया का कोई कारण नहीं हो जा उस अपने उस जैसा वो ब्यक्तित्तो था उस ब्यक्तित्तो पर हम खरे नहीं उत्रे और घर हमारा ब्यक्तित्तो अच्छा था और वह उस ब्यक्तित्तो पर खरी नहीं उत्री और हमने अलग होने का नहीं लिया तो हमें उससे इर्शिया नहीं होनी चाहिए थी बरकि हम तो इस बात को हमें समझना होगा अपनी तरफ कौमपास रखना होगा अपनी तरफ कौमपास की सुई ही रखनी होगी अपनी तरफ देखना होगा और जो हम ध्यान कर रहे हैं उसमें इस्तिर्था तभी आएगी जब हमारा आनापान अच्छा होगा और फिर हम अपने धर्मों को हम देख भाएगे धर्मानु पस्य को चौथा ध्यान है उस ध्यान से ही हम समस्त विकारों से मुकत होते हैं अपने राख को देखपाते हैं अपने द्वैस को देख पाते हैं अपनी इस्या को देख पाते हैं अपनी तरशना को देख पाते हैं नहीं तु नहीं दिखाए देगे बहुत सुक्षियम है यह पाचों इंद्रियां कब बाहर से अंदर बेदनाएं पैदा कर देंगी और कब हम उन बेदनाओं को छू लेंगे और कब आसकती और तरशना का रूप ले लेगी यह हमें पता भी नहीं चलता हम इस फरक को देख ही नहीं पाते हम इसकी गहराई को देख ही नहीं पाते हम इस बहाओं में बह जाते है क्योंकि इसका वेक बहुत जाता है इस से बचने का एक ही तरीका है कि अपने ध्यान को और गहरा किया चाएं अपने से पूछा जाएं कि जब तुम उस से जुड़े हुए थे तब तुमें क्या सुख मिला अब तुमने उसको छोड़ दिया है तो तुम्हें क्या सुख मिल रहा है तब तुम्हें क्या दुख मिला था और अब तुम्हें क्या दुख मिल रहा है अब तुम्हें अगर दुबारा से वो मिल जाए तो क्या तुम्हें सुखी हो जाओगे ये इर्शिया तो फिर भी पीछा करेगी क्योंकि फिर ऐसे इस्तितियां पैदा होंगी और फिर इर्शिया जन मिले लेगी फिर मोह जन मिले लेगा फिर लोब जन मिले लेगा और कुछ और कुछ और कुछ नया लोब पैदा होता है यह कहीं चलेने जाए मोह पैदा होता है और अगर चली गई तो फिर इर्शिया पैदा होती है कि अब देखते हैं किसी और के पास कैसे क्या करेगी कैसे क्या नहीं करेगी कैसे क्या करेगा क्या नहीं करेगा कहां जाएगा यह कहीं न कहीं हमारे अंदर इतनी negativity हो जाती है दूसरे के प्रति और बुद्धी इन सबसे बचने का उपाई हमें बताते है मैत्री भाउना मैत्री भाउना एक घहरा ब्यास है ध्यान का लेकिन मैत्री भाउना भी हम नहीं कर पाते क्योंकि हमारे अंदर इतना ज्यादा मैं और मेरी का भाउ है एहम भाउ है और यहुद है स्कूल कॉलेज में इसी तरह से जीवन जीया जाते है लेकिन जो ब्यक्ति ध्यान साधना की तरफ आ गया उसको तो अपने अंदर देखना दुख इसी बात का तो हो रहा है क्योंकि हम अपनी तरफ देखना भी चाहते हैं और अपने अंदर और अपने अपने में हम जिस तरह से आखत हुए हैं उसको हम संभाल में नहीं पा रहे हैं लेकिन हल कोई दूसरा नहीं हल एक ही है और वह है ध्यान दूए एक ही है और वह है ध्यान ध्यान के अलावा और कोई भी इस्तिती में हम इरशिया से नहीं बसके को इरशिया को दूर नहीं कर सकते ध्यान के अलावा और कोई ऐसी बिथी नहीं ऐसा मैथड नहीं जिसमें हम तरशना से उपर उठ सके ध्यान के अलावा और कोई ऐसा मैथड नहीं कि हम अपने क्रोथ फरकाबू पाले कोई भी बस्तु इतने मुल्यवान नहीं है इस दुनिया में जिसके लिए अपने उसलों के गुरुबानी दी जाए कोई भी विवस्तु इतनी मूल्यवान नहीं है जो ध्यान के बदले में पाई जाए अगर हम अपनी ध्यान को कमजोर करेंगे कमजोर ध्यान से अगर हम सोचेंगे कि हम इन विकारों से उपर उठ जाएंगे तो वो नहीं होने वाला यह विकार जिन्दी किसी ने किसी मोड़ पर फिर हमारी सामने आके खड़े हो जाते क्योंकि मनुस्य का मन मरता नहीं यह तो मरने के बाद भी पैता हो जाता है और मन में ही यह सब विकार लगे हुए इनको इस विकारों से मुक्त होने के लिए मन को साफ करना होगा और मन को साफ करने के लिए ध्यान ही एक मातर method है ध्यान ही एक मातर दवा है और ध्यान के लिए हमें पूरा वक्त देना होगा ध्यान से जरूरी जीवन में कुछ नहीं इसको गहरे में अपने अन्तर बैठा लेना होगा नमो गुद्धाय